कि येस सो टुड़े वी डिसकूस अबाउट दा मिनिमूम स्पैनिंग ट्री मिनिमूम स्पैनिंग ट्री होता क्या है बेसिक्टि सबसे पहले मिनिमूम को ना जानकर हम सबसे पहले यह जानते कि स्पैनिंग ट्री क्या होता है यह हमारे पास एक graph दे रखा है, ठीक है, यह जो graph है, यह एक simple सा मैंने graph form किया है, इस graph में मैंने यह देखना है कि spanning tree क्या होता है, यह graph है, अगर इस graph से तुम्हें spanning tree form करने हैं, इस graph से हम कह सकते हैं कि a single graph can have many different spanning tree, यह simple और single graph है, इस से हम different spanning tree form कर सकते हैं, कैसे? spanning tree form करने के लिए हमें 2-3 points को clear करना पड़ेगा first is कि कोई circuit form नहीं होना चाहिए तो अगर हमने start करते हैं suppose हमने यहां से बनाना start किया two और यहां पर मैं ले गई ठीक है और मैंने यहां पर ऐसे भी बना दिया एक five कि हमारे पास पहला spanning tree वहा इस फर्स spanning tree यहां पर कोई भी circuit form हुआ नहीं हुआ ठीक है तो यह क्या हुआ फर्स spanning tree ऐसे ही हम number of spanning tree simple graph से form कर सकते हैं second हमने यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह फोर्म कर दिया थर्ड हम कौन सा फांड आट कर सकते हैं जैसे की this is distance four and this is one clear and और कौन सा फांड कर सकते हैं इस graph से हम अगर हमने यूं फांड किया suppose this is this is distance two this is distance three and this is four तो यहां पर यह क्या बन जाएगा close circuit form हो जाएगा हमें circuit form नहीं करना है यानि कि ग्राफ बन गया हमें तो क्या बना या ट्री बनाने ओगे तो यह हमारे पस different type की trees हो माले बना पर थे आपस इढ сторीप इढमे पर स्पैनिक ठीविश ए यह हमारे पास type of tree Po मार्फ जवाइपर के सकते हैं सिंपल इसे अछनी नहीं एंट मिनिमम मिनिमम स्पारिग क्या हुआ, suppose हमने फॉर्म किया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, suppose हमने structure एक फॉर्म करके दिखाए हैं आपर, इस structure में क्या है? यह है अपका minimum spanning tree, again इसमें कोई भी circuit फॉर्म नहीं होना चाहिए, vertices एक दूसरे से connect होनी चाहिए, edges प्रॉपर एक दूसरे से connect होना चाहिए, कोई भी loop यहां पर फॉर्म नहीं होगा, means कोई भी cycle फॉर्म नहीं होना चाहिए, so this is all about the minimum spanning tree, एक simple graph से we can form a spanning tree, and minimum spanning tree structure, this one is, जिसमें minimum distances हमाई पास होती है, minimum spanning tree हमाई पास निकल कर आ जाते हैं, so this is all about the minimum spanning tree, okay, अब इसकी हमाई पास तू टेक्निक साथ है, पहला वताय था, प्रिम algorithm and second is crucial algorithm, पहला टेक्निक कोंसर होजाएग, प्रिम algorithm and second is crucial algorithm, so यह दोनो टेक्निक है जो कि हमारा minimum spanning tree को find out करने की यूसफुल होता है, okay, this is all about the prim algorithm and crucial algorithm, we will discuss in other channel and other lectures, this is all about the minimum spanning tree, thank you, wherever you can.